कि सिंपल कुकिंग वीडियो में आपका स्वागा था आज हम एक नए डिस लेकर आया है उसका नाम है केले का हलुआ केले का हलुआ बनाने के लिए हमें चाहिए दो पके हुए केले इसे हमने छील कर मैस कर लिया मिक्सिक जान में डालकर एक कटोरी सुजी एक कटोरी चीनी हाफ कटोरी देशी गी एक कप दूर चार छोटी लेची पिसी हुई चार बादाम महीन कटे हुए चार से पांस पिस्ता महीन कटा हुआ अब इससे बनाना क्यास है हम आपको बतलाते हैं गयास पर हमने कड़ा ही रख दी है और उसके हम रख डालेंगे सबसे पहले सूजी अब तेज आंच में सूजी को तीन सचार मिनट भूनेंगे हैं इससे बहुत ज़ादा में को ब्राउन नहीं करना है यह बहुत कम घी में हलुआ बन जाता है और चीनी के वल हमें सूजी के मतरा केला मिठा होता है देखिए हमनों सूजी को चार मिनट भूना है और इसका कलर चाहिए अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सब घी एक चमच मैंने बड़े चमच से घी डाला है अब इसमें डाल देंगे चीनी पूरी एक कटोरी ने डाल रहा है थोड़ा समने बचा लिया है और इसे भी चीनी को मिलाएंगे साथ के हम डाल देंगे इसमें छोटे इलैची पौणडर बादाम जब हम यह सब डालेंगे नगने गयस के आझको कम कर देंगे दो थे तिन थोटे बादाम के पीस बजा लेंगे कुछ पिस्ते हैं उसको डालेंगे थोड़ा सा बचा लेंगे परससे जाने के लिए और इसे भी एक मिनट तक भूलेंगे चीनी के साथ अब हम डाल देंगे इसमें एक कप दूद पानी अब पेश करके इसे चलाएंगे अराम से डालेंगे जब दूर पानी डालते हैं तो उसमें उचलता है और हाथ में छीटाने का डर रहता है और इसे हम इसका दूर पानी दोनों सोप गया है अब इसी समय हम डाल देंगे इसमें यह मैस किया हुआ केला और इसे भी चलाएंगे और इसका भी आई सूप जाएंगे इस सोप तपक हमको चलाना है तक यह कड़ाई न छोड़ें और इसमें अब फोड़ा तर फिर देशी की डालेंगे देखरां बस दो बड़े चम्मज घी में यह हलुआ बनकर तयार हो गया हलुआ खाने में पहुति होता है और केला आप में बहुत ही पॉस्टी है आप इसको नास्ते में साम को भी बना सकते हैं नास्ते में किसी बेंग जाते हैं और बहुत जल्दी बन जाता है देखिए हमें कड़ाई छोड़ दी है अब हमकुल लेडिये बनकर गैस को हम बंद कर देंगे और उसे हम उख्लेट में निकालकर सब करेंगे इसमें हम डालेंगे महीन कटे हुए थोड़े से काजू और किस्ता केले का हलवा बनकर तयार है आप इसे बनाइए मुझे बतलाई आपको कैसा लगा आप मेरे वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए